चलिए एक और नए टॉपर से मिलते हैं, ऋतिक जोरी से, जिनका ऑल इंडिया रैंक 56 है, जो कि मैनपुरी यूपी से हैं। तो ऋतिक, सबसे पहले आपको ऑल इंडिया रैंक 56 के लिए ढेर ढेर सारी शुभकामनाएं।
Thank you sir.
और ऋतिक ने ऑनलाइन पढ़ाई की थी। देखिए इम्पीटस में बहुत सारे बच्चे होते हैं जो ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में करते हैं और सबका अपना अपना एक्सपीरियंस है। जो घर पे डिसिप्लिन में पढ़ सकता है उसके लिए ऑनलाइन कोर्स बहुत अच्छा है। जब घर पे आपका डिसिप्लिन मेंटेन नहीं होता तो फिर क्लासरूम की जरूरत पड़ती है। तो ऋतिक, सबसे पहले तो आपने ऑनलाइन पढ़ाई की, तो आपका क्या एक्सपीरियंस रहा और आपकी इंटायर सक्सेस जर्नी क्या है?
Ji sir.
कब आपने NIMCET के लिए सोचा, फिर किस ढंग से पढ़ाई की और किस ढंग से अपने आप को घर में आप टाइम टेबल का मैनेजमेंट रखते थे?
हेलो एवरीवन, मैंने अपनी NIMCET की प्रिपरेशन 2021 में शुरू करी थी, पर कॉलेज के साथ मेरे को इतना टाइम नहीं मिला कि मैं अच्छे से प्रिपेयर कर पाऊँ, और उस टाइम मेरे को अवेयर भी नहीं था मैं कि ऑनलाइन कोर्सेज भी हैं। तो 2022 में मैंने NIMCET दिया था और मेरी ऑल इंडिया रैंक 2990 आई थी। उसके बाद मैंने शरद सर के साथ ज्वाइन किया और पढ़ना शुरू किया। तो इनिशियली तो जब मैं घर पे था तो इतना आइडिया नहीं था मुझे कि कितनी देर पढ़ना है या कैसे पढ़ना है, पर सर जब पढ़ाते थे तो मेरा एक ऑब्जेक्टिव था कि जितना भी मटेरियल सर दे रहे हैं उसको अच्छे से सॉल्व करूँ, और साथ ही में मैंने 2-3 रेफरेंस बुक्स भी ली हुई थी तो मैं उनको सॉल्व करता रहता था साथ में। और सर का पढ़ाने का तरीका मुझे इतना अच्छा लगता था कि दिसंबर तक तो मुझे पता ही नहीं था कि मैं NIMCET की प्रिपरेशन कर रहा हूँ। मैं तो बस मैथ्स पढ़ रहा था, मज़ा आ रहा था मैथ्स पढ़ने में और कर रहा था। उसी के साथ मैंने NIMCET के साथ कई और एग्जाम्स भी क्लियर करे उस टाइम में, जैसे कि मैंने सीजीएल के एग्ज़ाम भी निकाला, केवल और केवल सर की पढ़ाई हुई मैथ्स से, और मैंने कुछ भी नहीं पढ़ा साथ में। पर by the end of December मेरे को था कि हाँ यार NIMCET ही में जाना है। तो उसके बाद मैंने NIMCET के पॉइंट ऑफ व्यू से भी पढ़ना शुरू किया कि सारे मॉक पेपर्स देने शुरू करे सर के साथ और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी देखे, और सर के साथ फिर मैं पढ़ता रहा। और फिर एग्ज़ाम में जब मैंने 2023 में दिया तो फिर मेरी ऑल इंडिया रैंक 56 आई है।
तो ऋतिक, आपने अभी जो इम्पोर्टेंट बात बताई कि आपने मैथ्स को पढ़ते हुए बहुत एंजॉय किया, मेरा भी यही मानना है कि आप सभी बच्चे, मतलब जो पढ़ते हैं, मैं हमेशा क्या बोलता हूँ, नॉलेज के लिए पढ़ो, रिजल्ट ओरिएंटेड पढ़ाई मत करो।
Yes sir.
और Knowledge के लिए जब भी पढ़ते हैं तो हम अच्छा रिजल्ट देते हैं।
Yes sir.
तो अब ये बताओ कि कई बार कुछ बच्चों को ऐसा मन में वो रहता है कि ऑनलाइन में हम उतना कमिटमेंट नहीं दे पाएंगे या कंसिस्टेंसी नहीं आती, तो आपने अपनी कंसिस्टेंसी को कैसे मेंटेन रखा? ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, कई बच्चे वो मेंटेन नहीं रख पाते और आपने पूरे साल मेंटेन रखा। फिर दिसंबर के बाद एक और अच्छी बात बताई, अब आपने सीजीएल निकाला, कॉन्ग्रेचुलेशन उसके लिए भी।
Thank you sir.
और NIMCET की वैसे एक्चुअल में पढ़ाई इतनी अच्छी कि उसके थ्रू कोई भी एग्जाम निकाला जा सकता है, क्योंकि उसका सिलेबस हर जगह काम आता है।
Yes sir.
तो आपका मैनेजमेंट कैसा रहता था?
तो जब मैंने सर के साथ ज्वाइन किया तो इनिशियली मैंने आपको बताया कि मुझे आइडिया नहीं था इतना, पर धीमे धीमे करके मैंने पढ़ना शुरू कर दिया। और टाइम के साथ तो सबसे पहले तो मैं अपने पेरेंट्स को thank you बोलना चाहूँगा क्योंकि उन्होंने मेरा बहुत साथ दिया इसमें। मेरे को टाइम टू टाइम मेरे को खाना, लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट सब मेरी मम्मी ने एकदम टाइम पे दिया। पापा ने मेरे को प्रेशराइज़ किया नहीं कभी, बस वो बोलते थे तुम मेहनत करते रहो, जो होगा देखी जाएगी। तो बस जो हो गया मैं देख रहा हूँ, और इतना ही था। और इसी के साथ मैं Test paper पे थोड़ा ज़्यादा टाइम देता था। डेली मैं सुबह एक पुराना टेस्ट या नया टेस्ट देने बैठ जाता था सुबह उठ के सबसे पहले, कोई काम नहीं करता था। तो सुबह सात बजे या साढ़े छः बजे के करीब मैं बैठ जाता था और उसके बाद फिर मैं पढ़ता रहता था। और फिर थोड़े दिन तो मैं रात तक पढ़ा, नौ बजे तक मैंने कोशिश करा कि मुझे पता चला कि सब बच्चे कोचिंग में पढ़ते हैं नौ बजे तक, तो शुरुआत में तो मैं पढ़ता था। पर थोड़े टाइम बाद आप जब घर पे होते हो तो आपको इतना ज़्यादा मोटिवेशन या थोड़ा सा आप कॉन्फिडेंस में नहीं होते उतना, तो मैंने फिर धीमे धीमे करके थोड़ा शेड्यूल चेंज किया, शाम को सात बजे तक पढ़ना शुरू किया। उसके बाद फिर मैं डिनर करके रात में दस बजे दोबारा बैठ जाता था। तो फिर मैंने रात में दो तीन घंटे और देना शुरू किया, तो बारह एक बजे तक फिर मैं अपना करता रहता था। उसके साथ सुबह उठ के फिर वही डेली रूटीन था कि एक टेस्ट देना है, ग्यारह बजे तक मुझे उसका एनालिसिस करना है, प्रॉपर नोट्स बनाने हैं, और फिर उसके बाद सर क्लास लेते थे, तो क्लास में तो मज़ा आता ही था सर के साथ, तो यही था।
अच्छा ऋतिक, जब आप टेस्ट देते थे, जैसे मैं अक्सर बच्चों को बोलता हूँ कि टेस्ट देते समय आपको well dress Well plan होना चाहिए, तो आप जब टेस्ट देते थे तो किन किन बातों का ध्यान रखते थे और फिर Test paper के एनालिसिस को किस ढंग से आप करते थे?
Yes sir. Yes sir. तो जब मैं टेस्ट देने बैठता था, हाँ, तो मैं वेल ड्रेस्ड होके तो बैठता था, शूज़ नहीं पहनता था, नॉर्मल स्लीपर्स पहन के आराम से टेस्ट देता था। और कभी कभी नंबर अच्छे आते थे, कभी ख़राब आते थे, तो एनालिसिस भी उस पर मेरा काफ़ी डिपेंड करता था। जब अच्छे नंबर आते थे तो मैं कहता था आप कर लेंगे यार इसका एनालिसिस ठीक है। जब ख़राब आते थे तो मैं तुरंत ही लेकर बैठता था टेंशन में, अब तो मैं गया, अब पढ़ना पड़ेगा प्रॉपरली। तो ऐसा कुछ शेड्यूल था मेरा। और जब संडे को सर टेस्ट लेते थे तो टेस्ट देता था और उसके तुरंत बाद मैं सो जाता था, और उसके बाद फिर मैं रात में उठता था आराम से, और उसके बाद पूरा एनालिसिस करके फिर दोबारा सो जाता था। संडे वाले दिन मैंने काफ़ी लीनियंसी रखी है ताकि ज़्यादा प्रेशर ना हो, और मंडे से फिर वही डेली शेड्यूल, ऐसे ही प्रिपरेशन करी है।
तो काफी अच्छी बात बोली ऋतिक आपने अभी, क्योंकि मैं हर बात बहुत ध्यान से सुनता। आपने बोला कि जब टेस्ट में नंबर कम आते थे तो आप तुरंत एक्शन लेके एनालिसिस करते थे। एक्चुअल में यहीं पे कुछ बच्चे गड़बड़ कर देते हैं कि टेस्ट में नंबर कम आए, अरे अब तो स्कोर कम आया, अब तो मैं क्या कर पाऊंगा, कुछ कर नहीं पाऊंगा।
Yes sir.
पर ये बात आपने बहुत अच्छे से ध्यान रखी, अच्छी बात है। तो आप अपने जूनियर्स को क्या मैसेज देना चाहोगे, स्पेशली जो बच्चे ड्रॉप लेने से घबराते हैं या ले नहीं पाते या चिंता करते रहते हैं, उनको क्या मैसेज होगा आपका?
देखो, ड्रॉप लेने का कोई टेंशन नहीं है किसी को भी। अगर आपको लगता है कि आप एमसीए कर सकते हो, अगर आप कंप्यूटर में इंटरेस्टेड हो, तो आप ड्रॉप लो ना लो, सब प्रॉपर है, आपको बस अच्छे नंबर आ जाएंगे आपके, आप मेहनत करो। और सबसे इम्पोर्टेंट जो सर बोलें वो ज़रूर फॉलो करो। कुछ भी सर बोलें उसको पॉइंट टू पॉइंट फॉलो करना है, कोई भी चीज़ स्किप नहीं करनी है। आप एक्स्ट्रा करना चाहते हो कर लो, पर सर की कोई भी बात छोड़नी नहीं है। That's it.
तो बहुत अच्छा लगा बेटा ऋतिक बात करके, और आपके साथ आपकी क्योंकि मम्मी भी आई हैं, तो मैं चाहूंगा क्योंकि आपने ऑनलाइन पढ़ाई की और मम्मी, अभी आपने नाम भी लिया था कि मम्मी का बहुत सपोर्ट था, पापा का सपोर्ट था, और स्पेशली मम्मी ने आपकी हर चीज़ का ध्यान रखा जिससे आप अपने रूम में अच्छे से पढ़ाई कर पाए।
Ji sir. Ji sir.
तो मैं चाहूंगा कि मम्मी भी बताएं आपके बारे में कुछ, तो प्लीज़ आप आइए। सबसे पहले तो आपको ऋतिक की ऑल इंडिया रैंक 56 के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं।
Thank you.
और देखिए, ऑनलाइन जो बच्चे पढ़ते हैं, क्लासरूम के बच्चे जो रहते हैं उनको तो मैं देखता हूँ, पर जो ऑनलाइन बच्चे पढ़ते हैं उसमें पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल होता है। तो ऋतिक ने जैसे अभी आपके लिए बताया भी कि आपने बहुत ध्यान रखा हर चीज़ का, तो आपका क्या एक्सपीरियंस रहा और आप क्या बोलना चाहोगे?
जैसे कि ऋतिक ने बोला कि मम्मी ने बहुत ध्यान रखा, तो मैं ये कहना चाहूँगी कि मेरे ध्यान रखने की बात तो है ही, लेकिन इसके साथ-साथ बच्चे ने भी बहुत ध्यान रखा और साथ में गुरुजी की कृपा तो रही ही है। बिना गुरु की कृपा के आगे नहीं बढ़ सकते थे केवल मेरे ध्यान रखने से। इसलिए मैं गुरुजी का धन्यवाद कहना चाहूँगी कि उन्होंने बच्चे को बहुत अच्छा मोटिवेट किया और बहुत अच्छी तरीके से गाइड किया। और साथ-साथ इनके फादर भी कभी प्रेशर नहीं डाला, ना ही मैंने कभी प्रेशर डाला, ना ही उन्होंने कभी प्रेशर डाला कि बस करते जाओ बेटा, जो होगा वो देखा जाएगा। बड़े मज़े में कहते थे, करते जाओ बेटा, जो होगा वो देखा जाएगा, सब अच्छा ही होगा। हमेशा यही कहते रहते थे। बाकी मैं देख रही हूँ आज, आज का दिन मेरे लिए बहुत अच्छा है और खुशी है।
ये बहुत बिल्कुल सच बात बोली आपने कि जो पेरेंट्स ये बच्चे को बोल देते हैं, जैसे अभी मैं जोएल के इंटरव्यू में भी यही सुना कि चिंता मत करो, करते जाओ बस। और मेरा भी ये मानना है कि मेहनत करते जाओ, रिजल्ट को ध्यान में रखना ही नहीं चाहिए। अगर आप रिजल्ट ध्यान रखते हो तो फिर आपके ऊपर प्रेशर आता है। मेहनत करते जाओ, रिजल्ट जो भी होगा वो एक्सेप्टेड है।
वो
और उस और ऐसे जो बच्चे ऐसे करते हैं जिन पेरेंट्स का सपोर्ट होता है, मैंने देखा वो बच्चे अच्छा रिजल्ट देते हैं।
प्रेशर प्रेशर नहीं देना चाहिए, ना ही किसी का कि उसने ऐसा किया तुम्हें ऐसा करना ही है, ऐसा करो ही, ये सब कुछ नहीं है। लेकिन जब बच्चे समझदार हो जाते हैं तो स्वयं ही कुछ अच्छा करके दिखाने की कोशिश करते हैं।
चलिए एक बार आपको बहुत बहुत बधाई। और अभी आपका बेटा जो है ऋतिक बहुत आगे जाएगा और बहुत ऐसे ही ग्रो करेगा, तो ढेर सारी शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट.
Thank you.